नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। जश्न का माहौल अभी से ही दिखने लगा है। वजह इसकी ये है कि BJP अपनी जो बढ़त है और अपनी सरकार इस बार, इस बार यूपी के साथ ही साथ मणिपुर में भी बना रही है, क्योंकि मणिपुर में अगर हम बहुमत की बात करें तो BJP सबसे आगे चल रही है, यानी कि एक बार फिर से मणिपुर में BJP की वापसी हो रही है। और यही वजह है कि जश्न की जो तैयारी है वो अब BJP में की गई है। अभी से ही मिठाइयां भी बंटने लगी है। ऐसे में हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी प्रियदर्शन है, उनसे जानते हैं कि मणिपुर की क्या कुछ तस्वीरें अब तक साफ हुई है। हालांकि बात करें तो BJP बहुमत अपनी बनाई हुई है, एक बार फिर से BJP की सरकार मणिपुर में बनने जा रही है, जश्न भी हो रहा है, मिठाइयां बांटी जा रही है BJP में। क्या कहिएगा इसको लेके, क्या कुछ तस्वीर आ रही है सामने?
जो 60 सीटों वाला मणिपुर विधानसभा क्षेत्र है, यहाँ भी जो करीब 30 सीटों का जो रुझान आया है, उसमें से 15 सीटों पर लगभग मणिपुर में भाजपा ने स्पष्ट वहाँ पे काफ़ी आगे चले। कई सीटें जो हैं वहाँ पर तो उनके कैंडिडेट जो हैं कुछ सीटों पर 4000, कुछ सीटों पर 3000 मतों से आगे चल रहे हैं। अगर यही रुझान जो है रिजल्ट में तब्दील होता है और यही स्थिति रहती है तो एक बार फिर से एन बीरेन सिंह जो वहाँ पर भाजपा के मुख्यमंत्री हैं, उनके नेतृत्व में दूसरी बार लगातार सरकार बन सकती है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि जो मणिपुर में है, मणिपुर में जितने भी जो पूर्वोत्तर के राज्य हैं, पूर्वोत्तर के राज्यों में मणिपुर को सबसे अशांत राज्य माना जाता था और उस राज्य में भाजपा के सरकार, जो पिछली बार भाजपा की वहाँ सरकार आई, भाजपा की सरकार आने के बाद काफ़ी कुछ बदलाव वहाँ पर किए गए। उन जो भाजपा ने दावा, वहाँ भाजपा ने बदलावों को लेकर के दावा किया था, तो उस पर कहीं ना कहीं से जनता के द्वारा यह एक मुहर लगाना हुआ कि वहाँ पर बदलाव हुआ है और उसी बदलाव का नतीजा रहेगा कि 60 सीटों वाले मणिपुर विधानसभा क्षेत्र में एक बार फिर से लगातार दूसरी बार एन बीरेन सिंह के नेतृत्व में भाजपा सरकार बनाने जा रही है। और कुछ और भी वहाँ के लिए जो देखिए बड़ी बातें हैं, उसमें एक है जनता दल यूनाइटेड से, जो जनता दल यूनाइटेड जो कि नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली पार्टी है, भाजपा यहाँ bihar में इनकी सरकार है, तो जनता दल यूनाइटेड भी मणिपुर में 2-3 सीटों पर आगे चल रही है। वहाँ कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं इनके जो कि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस अभी तक दे रहे हैं। अगर रिजल्ट में उनका परिणाम उनके पक्ष में आता है तो वहाँ पे भाजपा की से तो सरकार, ऐसे लग रहा है रुझानों में कि भाजपा अपनी सरकार बनाने में फिर से दूसरी बार लगातार सफल होगी। इसके अलावा Congress वहाँ नंबर 2 की पार्टी रहेगी, लेकिन जनता दल यूनाइटेड भी वहाँ 2-3 सीटों को ला करके नीतीश जी भी अपना विस्तार जो है तीर bihar से छोड़ेंगे तो जाकर के उनका मणिपुर में भी गिरना तय लग रहा है। लेकिन फिलहाल जो मणिपुर के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है वो भाजपा के खाते में जा रही है और भाजपा वहाँ पर लगातार दूसरी बार सत्ता में आती दिख रही है।
बात करें तो Congress की तरफ से कहा जा रहा था कि BJP का सुपड़ा साफ करना है, लेकिन नुकसान Congress का ही दिख रहा है।
फिलहाल तो जो रुझान दिखा रहे हैं, रुझानों में तो ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से ये दिख रहा है कि भाजपा युद्ध वादे और दावे वहाँ को लेकर के कर रही थी वही है। जबकि Congress का जो भी वहाँ पर अपने लेके चल रहा था कि Congress ने बड़ी बड़ी बातें की थी, राहुल गांधी वहाँ चुनाव प्रचार करने गए थे, इसके अलावा जो कई और भी नेता थे उन्होंने किया था, लेकिन तमाम चीज़ों के बाद भी जो वहाँ पर रुझान है, रुझान मणिपुर में भाजपा के पक्ष में है, Congress का कोई भी वहाँ पर। और अच्छा, Congress का इतना ही नहीं, जो पूर्वोत्तर के राज्य थे, पूर्वोत्तर के राज्यों में अब तक माना जाता था कि भाजपा जो है हिंदी पट्टी की पार्टी है, चाहे पूरा का पूरा कश्मीर से लेकर के और bihar झारखंड तक के का इलाका हो या फिर पश्चिम भारत का इलाका हो, वहीं तक भाजपा रुकी हुई थी। लेकिन अगर मणिपुर में अपने बलबूते सरकार बनाती है तो यह असम के बाद फिर से लगातार दूसरा मौका होगा कि भाजपा ने पूर्वोत्तर में एक और बड़े राज्य में अपना विस्तार किया है, क्योंकि जो पूर्वोत्तर के शेष राज्य हैं वो कभी मणिपुर के मुकाबले छोटे छोटे राज्य हैं। बड़े राज्यों में असम है, असम के बाद मणिपुर आता है, तो दोनों राज्य असम में वहाँ पहले से उनकी सरकार है, मणिपुर में भी सरकार थी, लेकिन जो पिछली बार सरकार बनी थी उसमें काफ़ी कुछ दांव पेच लगाए गए थे सरकार बनाने के लिए। लेकिन इस बार अगर स्पष्ट बहुमत के साथ वहाँ पर भाजपा आती है तो जो पिछली बार दांव पेच लगा करके भाजपा ने वहाँ सरकार बनाया था, तो ये जनता के द्वारा उस पर मुहर लगाना हुआ कि हम आपकी सरकार से संतुष्ट हैं और भाजपा का विस्तार पूर्वोत्तर के एक बड़े हिस्से में हो जाएगा और आसपास के जो अन्य राज्य हैं वहाँ भी भविष्य में भाजपा को इसका फायदा मिलना तय है।
तय है,
जबकि Congress को अगर उसी लेकर के देखें तो जो अपना ही उनका जो कुनबा सिमट रहा है, वो सिमटते सिमटते जो पूर्वोत्तर जैसे राज्यों में माना जाता था कि Congress एक बड़ी पार्टी है, छोटे छोटे राज्यों में वह कई सीटें जीतती है, तो वहाँ से भी अब इनका सुपड़ा साफ होते हुए स्पष्ट रूप से दिख रहा है।
स्पष्ट दिख रहा है, यानी कि जो तस्वीरें गोवा वहां मणिपुर से देखने को मिल रही है, वहां पे BJP ने अपनी बढ़त बनाकर रखी हुई, यानी कि एक बार फिर से वहां मणिपुर में BJP की ही सरकार बनेगी, ये कहीं ना कहीं तस्वीरों से तय माना जा रहा है।
जी।
ऐसे में कुछ घंटों में ही जो तस्वीरें हैं वो और भी ज्यादा साफ हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी कि किसकी सरकार मणिपुर में बनने जा रही है। हालांकि अगर हम बात करें तो Congress की तरफ से ये दावे किए जा रहे थे कि इस बार BJP को साफ कर देना है, BJP को हर एक राज्य से उखाड़ फेंकना है, लेकिन जो नुकसान है वो Congress पार्टी का ही होता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में अब बात करें हम तो जो तस्वीरें अब तक सामने आई है, जो बहुमत के नतीजे अब तक देखने को मिले हैं, उसमें सबसे आगे BJP मणिपुर से चल रही है और BJP की वापसी मणिपुर में होती हुई नजर आ रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।